जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम एजर्शन रीजन टाइप के कुछ क्वेश्चंस को, मतलब दो तीन क्वेश्चन को हम जनरली हर दफ़ा एक्सप्लेन करते हैं, जो लोग मिस्ड कंसेप्शन भी लोगों का होता है, ठीक है। अगर मैं आपसे कुछ एजर्शन बोलूँ कि diamond is more stable than graphite, क्या एजर्शन ठीक है? एजर्शन आप लोगों के पास रॉन्ग है, क्योंकि आप लोगों के पास diamond graphite से ज़्यादा स्टेबल नहीं होता, graphite मोर स्टेबल होता है diamond से, वरना आप थर्मोडायनेमिकली भी मैं प्रूफ दिखाता हूँ और इस तरह भी करता हूँ, ठीक है। आप लोगों के पास क्या है, लेट सपोज कार्बन है और वो किस में है, diamond है, in the form of diamond है, और अगर हम इसका कंबशन करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास क्या रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस, और ये हमारे पास कितना एनर्जी रिलीज करता है, डेल्टा एच हमारे पास होता है minus ninety four point three kilo calorie energy हमारे पास क्या होती है, रिलीज होती है, ठीक है। लेकिन अगर हमारे पास, अ, का-, कार्बन हो in the form of graphite, अगर हम इसका कंबशन करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास सी ओ टू और यहाँ पर आप in the form of gases यहाँ पर जो एनर्जी रिलीज होती है delta H is equal to minus ninety three kilo calorie यहाँ पर हमारे पास क्या होते हैं, रिलीज होते हैं, ठीक है। ऑलरेडी आप लोगों ने पढ़ा है कि जितना आप लोगों के पास एनर्जी ज़्यादा रिलीज होगा, it's mean उतना रिएक्टेंट आप लोगों के पास क्या होगा, कम स्टेबल होगा। तो एनर्जी कहाँ पर ज़्यादा रिलीज हुई, यहाँ पर ज़्यादा रिलीज हुई है कि नहीं, it's mean यहाँ पर आप लोगों के पास रिएक्टेंट क्या है, ज़्यादा अनस्टेबल है as compare to this one, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी कम रिलीज हुई है तो एज कंपेयर टू this, तो यहाँ पर आप लोग के पास जो रिएक्टेंट है वो ज़्यादा स्टेबल है as compare to this one. कि वरना आप कर ले, अगर आप ये रिएक्शन नंबर वन है और ये टू है, वन माइनस टू करें तो ये, ये भी ख़त्म, ये, ये भी ख़त्म, तो ये यहाँ पर माइनस में आ जाएगा, वहाँ पर प्लस हो जाएगा, तो ये हो जाएगा carbon into diamond converted into carbon into graphite, ठीक है। और ये, ये भी माइनस करें तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, यहाँ पर जो आप लोग के पास डेल्टा एच का वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा minus ninety, sorry minus one point three kilo calorie, ठीक है। जब हम diamond से graphite की तरफ जाते हैं तो हमारे पास एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, मतलब एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। और एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हमारे पास क्या होते हैं, हमारे पास प्रोडक्ट मोर स्टेबल होते हैं, प्रोडक्ट मोर स्टेबल होते हैं एज कंपेयर टू रिएक्टेंट। तो यहाँ पर देखो ये रिएक्शन आप लोगों के पास एक्सोथर्मिक है, तो यहाँ पर आप लोगों के पास क्या है, graphite is more stable than, uh, diamond, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के पास एनर्जी क्या होती है, रिलीज होती है, ठीक है। ये एग्जर्शन रीजन टाइप का क्वेश्चन है जो मैंने रणवीर सिंह बुक से उठाया है, ठीक है। और इसके बाद अगर मैं लेट सपोज आप लोगों से एक और एजर्शन करूँ कि diamond, uh, मतलब graphite can be converted into diamond, क्या graphite को diamond में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। अगर इतना मतलब अगर कन्वर्ट हो सकते हैं तो बिल्कुल अच्छी का बात है, ठीक है। हाँ, आप अगर मैं आपसे एक एजर्शन पूछूं कि can graphite can be converted into diamond, हाँ बिल्कुल ठीक है, आप graphite को, graphite को diamond में कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है। ये कहाँ से आपको पता चल जाता है, यहाँ पर आप लोगों के पास थर्मोडायनेमिक्स से पता चलता है, क्योंकि डल-, थर्मोडायनेमिक्स में हम इसका जो हमारे पास डेल्टा जी का वैल्यू होता है वो लेस देन जीरो होता है, तो ये रिएक्शन आप लोगों के पास स्पॉन्टेनियस से होता है। लेकिन one mole, one mole graphite को कन्वर्ट करने के लिए diamond में कितने ईयर्स लगते हैं, टेन टू पावर थर्टीन या टेन टू पावर ट्वेल्व, मतलब ट्रिलियंस ईयर लगते हैं या उससे भी ज़्यादा।
तो ये आप लोग के पास थर्मोडायनेमिक्स का काम क्या है, जस्ट स्पॉन्टेनियस ऑफ अ रिएक्शन बताना। ये तो नहीं बताता कि कि-, किस रेट से होगा, ये फिर हम केमिकल काइनेटिक्स से इसका रेट फाइंड करते हैं। वन मोल ऑफ graphite को कन्वर्ट करने के लिए अंडर नॉर्मल जब प्रेशर को ज़्यादा करते हैं तो फिर ईजिली कन्वर्ट हो जाता है, मतलब जल्दी इस, इससे ज़्या-, मतलब जल्दी भी कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन अगर हमारे पास नॉर्मल कंडीशन तो वन मोल ऑफ graphite को वन मतलब diamond में कन्वर्ट करने के लिए हमारे पास कितने साल लगते हैं, टेन दशमलव थर्टीन ईयर्स। हाँ, आपके पास graphite diamond में कन्वर्ट हो सकता है और ये रिएक्शन आप लोगों के पास क्या है, ये रिएक्शन आप लोगों के पास स्पॉन्टेनियस है, ठीक है। अग-, ओके, इंशाल्लाह फिर हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में कुछ असर्शन रीजन टाइप के क्वेश्चंस एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। Okay, bye.